Hello guys, welcome back to our channel CarsPlusBikes। और आज मैं बात करूंगा आपसे एक ford Figo के एक्सीडेंट के बारे में जो Land Slide होने की वजह से हो गया चंडीगढ़ से शिमला जाते हुए वाले हाईवे पर। तो गाइस, पहाड़ों की बात करें तो कैसे भी Land Slide हो सकते हैं। कभी चलती हुई रोड के ऊपर ऊपर से पत्थर गिर जाते हैं, या कभी आपकी सड़क के नीचे से ज़मीन खिसक जाती है, आपकी पूरी सड़क नीचे चली जाती है, या आपके जब ऊपर से पत्थर गिरते हैं तो आपके ट्रैफिक के ऊपर आ जाते हैं, गाड़ियों में पूरा डैमेज हो सकता है, और अगर बहुत ज़्यादा हो जाए तो आपकी गाड़ी खाई में नीचे भी गिर सकती है। तो एक एक्सीडेंट हुआ शिमला जाते हुए, एक यूज़र ने अपना डैश कैम से वीडियो शेयर किया। उस एक्सीडेंट में हम देख सकते हैं कि वो जा रहा था और अचानक से उसे पत्थर आते हुए दिखते हैं और उसकी गाड़ी में सीधे आके टकरा जाते हैं। तो हम देख सकते हैं कि Ford Figo ने इस इम्पैक्ट को अच्छे से लिया। Ford Figo की स्पीड नॉर्मल थी, करीब 50-60 की स्पीड होगी, लेकिन पत्थर के बजने से Ford Figo बहुत ज़्यादा अनस्टेबल नहीं हुई, जबकि काफ़ी तेज़ी से बड़े भारी पत्थर उसके ऊपर आके गिरे थे। तो इससे हम Ford Figo की build quality के बारे में अच्छा खासा अंदाज़ा लगा सकते हैं। पहले भी हमने बहुत बार देखा है कि Ford Figo की बिल्ड काफ़ी अच्छी रही है। और अगर इसकी Safety rating की बात करें तो लैटिन एनकैप में से 4 स्टार मिले और ग्लोबल एनकैप में से 3 स्टार रेटिंग मिली है। और इस पर्टिकुलर फीगो की अगर हम बात करें इस एक्सीडेंट में, तो इसका आगे से बम्पर टूट गया, हेडलाइट टूट गई इस तरफ की, फेंडर टूट गया और आगे वाले दरवाजे में और थोड़ा सा रनिंग बोर्ड में डेंट आ गया। तो इस गाड़ी के जो ऑक्यूपेंट्स थे वो तो बिल्कुल सेफ रहे, कुछ नहीं हुआ उन्हें, जबकि काफ़ी तेज़ ये एक्सीडेंट हुआ, गाड़ी भी स्पीड में थी और पत्थर भी बड़ी स्पीड से आए, तो दोनों की स्पीड ऐड हो गई और काफ़ी तेज़ ये इम्पैक्ट हुआ। लेकिन फिर भी इतना नहीं हुआ कि एयरबैग्स डिप्लॉय हों और गाड़ी ने भी इस इम्पैक्ट को अच्छे से ले लिया, गाड़ी अपने ट्रैक से स्टेबल नहीं हुई। तो गाइज, ऐसा अगर कभी हो जाता है तो हमें क्या करना चाहिए? सबसे पहली चीज़ तो हमें पैनिक नहीं करना चाहिए और कभी भी गाड़ी इतनी तेज़ नहीं चलानी चाहिए कि आप सिचुएशन में रिएक्ट ना कर पाएँ। अगर ये यूज़र ने गाड़ी को कुछ भी एकदम से ब्रेक मारे होते तो हो सकता है पीछे वाले ट्रैफिक से टकरा जाता। तो इस यूज़र ने बड़े अच्छे से सिचुएशन को हैंडल किया और जितना हो सकता था डैमेज को मिनिमाइज किया। तो गाइस, इस एक्सीडेंट के ज़रिए बस मैं आपसे यही कहना चाहूँगा, अगर आप जब भी गाड़ी चलाते हैं पहाड़ों में तो इन चार चीज़ों का खास करके ध्यान रखें। टर्न्स के ऊपर तो कभी ओवरटेक करें ही ना, और हॉर्न का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें, खास करके टर्न्स के ऊपर। जब पहाड़ों में आप एक कर्व पर जा रहे हैं, हेयर पिन बेंड पर जा रहे हैं, तो आपको सामने से दिखता ही नहीं है कि क्या आ रहा है, तो आपको अपना हॉर्न ज़रूर इस्तेमाल करना है ताकि सामने वाली गाड़ी को पता लग जाए कि इधर से भी कुछ आ रहा है और वो पहले से ही अलर्ट हो जाए। और ओवर स्पीडिंग ना करे पहाड़ों में, क्योंकि कुछ बचता नहीं है ओवर स्पीडिंग करने के बाद। आपने ओवर स्पीडिंग की, आप सीधे नीचे जाओगे खाई में और काम खत्म। तो ओवर स्पीडिंग करने का तो सोचे ही ना। और अगर आपको कभी रुकना पड़ जाता है रास्ते में तो एस्केप रैम्प्स को ढूंढें, जो साइड में सड़क से नीचे उतर के जगह बनी होती है गाड़ियों के रुकने के लिए, हमेशा ढूंढें ऐसी जगह और वहीं पर गाड़ी रोकें। ऐसे पहाड़ों में भीड़ी भीड़ी सड़कों में चलते हुए कहीं भी गाड़ी ना रोक दें, उससे आप अपनी ही जान को नहीं और बहुत सारी गाड़ियों को भी साथ में ले डूबेंगे नीचे।
और आखिरी चीज़, अपनी लेन में चलें। जब आप कर्व पे हैं तो, तो अपनी लेन में ही चलें। अगर उस वक्त आप कर्व पे ओवरटेक कर रहे होंगे या अपनी लेन छोड़ के जाएंगे तो आपको पता नहीं सामने से क्या आ रहा है, या हो सकता है आगे वाला गलती कर रहा हो तो आपके पास बचने के लिए कुछ बचेगा ही नहीं फिर। तो आप ये इंश्योर करें कि आप अपनी गाड़ी सही से चलाएं और अपनी लेन में चलाएं। तो गाइस ये कुछ बातें थी जो इस वीडियो के जरिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इनका ध्यान रखें। हमें पता होती है लेकिन फिर भी हम गलती कर जाते हैं, भूल जाते हैं, इसलिए हमें अपने आप को याद दिलाते रहना चाहिए कि हमें गाड़ी सेफ चलानी चाहिए, अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी। So guys thank you so much for watching this video.